नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का quick hindi पर और मैं हूं abhinav singh. दोस्तों आज मैं कंप्यूटर के बीस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर डिस्कस करूंगा। ये दसवां वीडियो है कंप्यूटर के सीरीज का। जो कंप्यूटर का मैं बताता हूं आपको, उसमें सारे मिक्स होते हैं, जैसे M S Word, Excel, PowerPoint, internet, computer hardware, software, जितने भी होते हैं सारे मिक्स होते हैं कंप्यूटर वाले में। और अलग अलग भी मैं बनाता हूँ, जैसे एम एस वर्ड का और एक्सेल का, पावर पॉइंट का, इंटरनेट का। तो आप प्लेलिस्ट में जाके देखोगे तो सारे आपको मिल जाएंगे और उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से भी आप देख सकते हो। ठीक है, अगर आप पहले वाला नहीं देखे हो तो पूरी वीडियो ध्यान से देखना। वीडियो के आखिरी में मैं दो क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर देना, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो लाता रहता हूँ। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। अब आज का पहला क्वेश्चन है, H T M L file का फाइल एक्सटेंशन क्या है? तो इसका होता है dot H T M L. जो एच टी एम एल हम हम लोग एच टी एम एल में कुछ भी बनाना चाहते हैं एच टी एम एल file, तो उसको डॉट एच टी एम एल करके सेव करेंगे, तब वो एक वेब पेज होता है। वेब पेज हम एच टी एम एल से ही बना सकते हैं। वेबसाइट हो, वेब पेज जो बनाते हैं वो एच टी एम एल से ही बनाया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, आपको पता होना चाहिए। इसके बारे में बहुत सारे क्वेश्चन पूछते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है hyper text markup language. Full form भी बहुत बार पूछा गया है इसका। फिर चलिए next, M S power point को अधिकतम कितना जूम कर सकते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसका होगा फोर हंड्रेड परसेंट। ठीक है, सी नंबर। कई लोग पूछ रहे थे कमेंट में, फोर हंड्रेड परसेंट पावर पॉइंट को जूम कर सकते हैं और एक्सेल को भी फोर हंड्रेड परसेंट जूम कर सकते हैं। दोनों इंपॉर्टेंट है। और वर्ड की अगर बात करें तो वर्ड को फाइव हंड्रेड परसेंट हम जूम कर सकते हैं। ठीक है, वर्ड को, एम एस वर्ड जो होता है उसको फाइव हंड्रेड परसेंट, एक्सेल और पावर पॉइंट को फोर हंड्रेड परसेंट। और अगर मिनिमम की बात करें, कम से कम न्यूनतम जो होता है वो टेन परसेंट, सबका, तीनों का टेन परसेंट। बहुत इंपॉर्टेंट है ये जितना बताया। Next, M S Excel two thousand three में अधिकतम कितने रोज़ होते हैं? तो ये टू थाउजेंड थ्री की बात कर रहा है, तो जो दो हज़ार तीन होता है उसमें पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस, ये सी नंबर वाला, ठीक है, इतने रोज़ होते हैं। और अगर पूछ ले दो हज़ार सात या उससे अधिक, जैसे दो हज़ार सात, दो हज़ार दस, सारे सब में जो ए वाला ऑप्शन है दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, इतने रोज़ होते हैं दो हज़ार सात या उससे ऊपर। लेकिन स्पेशली ट्रिपल सी में दो हज़ार तीन का पूछा जाता है तो आपको पता होना चाहिए पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस, मान लो उससे ऊपर पूछ ले तो ये वाला, ठीक है। और अगर कॉलम की बात करें तो दो हज़ार तीन में दो सौ छप्पन कॉलम होते हैं और उससे ऊपर दो सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी कॉलम होते हैं। ठीक है, दो हज़ार सात या फिर दो हज़ार दस की बात करें तो सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी कॉलम और दो हज़ार तीन में दो सौ छप्पन कॉलम होते हैं। और अगर रोज़ की बात करें तो पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस, इसका आंसर होगा सी।
बहुत इंपॉर्टेंट है जितना भी बताया आप। चलिए नेक्स्ट, इनमें से कौन इमेज फाइल नहीं है? तो पी एन जी होता है इमेज, जे पी जी भी होता है इमेज, जे पी जी ये भी होता है इमेज। जो ए वी आई होता है ये एक ऑडियो या फिर वीडियो फाइल होता है, ठीक है, उसका फाइल एक्सटेंशन है ये, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। चलिए नेक्स्ट, टेलनेट क्या है? टेलनेट मतलब telecommunication network, option number A, telecommunication network, बहुत इंपॉर्टेंट ये भी है। चलिए नेक्स्ट, प्रिंटर की गति सामान्यतः किसमें मापी जाती है? तो इसका सही आंसर होगा बी नंबर, पृष्ठ प्रति मिनट, मतलब इसको पेज पर मिनट भी बोलते हैं, P P M, page per minute, P P M में मापा जाता है। वैसे कई प्रकार के प्रिंटर होते हैं, एक होता है जो करेक्टर प्रिंटर, तो इसको करेक्टर पर मिनट बोलते हैं, नापा मिनट में ही जाता है, करेक्टर पर मिनट। लेकिन सामान्यतः अगर इसे पूछता है तो पेज पर मिनट, पृष्ठ पर मिनट, बी नंबर होगा। और अगर करेक्टर की बात करें तो करेक्टर प्रिंटर एक होता है करेक्टर पर मिनट, एक होता है line printer line per minute, तो अलग अलग होते हैं, लेकिन ये जो इम्पोर्टेंट है पेज पर मिनट। चलिए नेक्स्ट, इनमें से बायोस किस प्रकार की स्टोरेज डिवाइस है? तो ये है प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस, ठीक है। बायोस जो होता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, ये एक प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस का एग्जांपल है। प्राइमरी जो रैम रोम ये सब प्राइमरी स्टोरेज होते हैं जो कंप्यूटर में लगे होते हैं अंदर, इंटरनल मेमोरी जिसको बोलते हैं। और सेकेंडरी मेमोरी जो होता है वो एक्सटर्नल मेमोरी, जैसे सी डी, डी वी डी, ये सब एक्सटर्नल मेमोरी के, जिसको बोलते हैं सेकेंडरी मेमोरी के एग्जाम्पल है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। और हार्ड डिस्क, फ्लॉपी, ये सब सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस हैं। चलिए नेक्स्ट, विद्यमान डॉक्यूमेंट को परिवर्तित करना डॉक्यूमेंट की क्या कहलाता है? तो सिंपल सी बात है, परिवर्तन की बात करें एडिटिंग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, किस कमांड की सहायता से हम किसी दस्तावेज को बचा सकते हैं? बचाना मतलब सेव करना, तो कंट्रोल प्लस एस, ये सेव करने की शॉर्टकट की होती है, ठीक है। एस फॉर सेव, तो काफ़ी सिंपल होता है सेव का, सबको पता होना चाहिए। किसी वीडियो में मैं आपको बता दूंगा याद करने की ट्रिक, कई लोग कह रहे थे कमेंट में। चलिए नेक्स्ट, शब्द संसाधन में डॉक्यूमेंट के भीतर टेक्स्ट को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने को क्या कहते हैं? ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप ध्यान से समझोगे क्वेश्चन तभी आपको उसका आंसर मिलेगा। अब ये कह रहा है कि एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाना, तो कट एवं पेस्ट है, तो बड़ा सिंपल, ये कट करके पेस्ट करना है। कट मतलब जहाँ से जो भी रहता है कंटेंट डिलीट भी हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, स्प्रेडशीट में डेटा कैसे ऑर्गेनाइज होता है? तो रो एंड कॉलम्स, ये वाला ए नंबर इसका सही आंसर होगा। स्प्रेडशीट मतलब आप जानते ही हो, एक्सेल को बोलते हैं, तो आपको ये भी पता होना चाहिए, स्प्रेडशीट एक्सेल को बोला जाता है। अब चलिए नेक्स्ट, टेक्स्ट आधारित डॉक्यूमेंट तैयार करने वाले सॉफ्टवेयर को क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं वर्ड प्रोसेसर। जो एम एस वर्ड होता है उसको हम वर्ड प्रोसेसर प्रोग्राम के नाम से भी जानते हैं, और जो एम एस एक्सेल होता है उसको स्प्रेडशीट प्रोग्राम, और अगर उसकी बात करें पावर पॉइंट की तो प्रेजेंटेशन। इस तरह से होता है। अब चलिए नेक्स्ट, स्प्रेडशीट प्रोग्राम में किसके संबंध वर्कशीट और डॉक्यूमेंट होते हैं? तो ये होगा वर्कबुक। जो स्प्रेडशीट मतलब एम एस एक्सेल में हम फाइल बनाते हैं उसको वर्कबुक नाम से भी जाना जाता है, आपको पता ही ये बात। तो बोला है कि वर्कशीट और डॉक्यूमेंट मतलब जो बनाते हैं वर्कशीट डॉक्यूमेंट उसको क्या बोलते हैं, संबंध किससे, तो वर्कबुक से होता है। चलिए नेक्स्ट, सारे वर्क डॉक्यूमेंट का डिफॉल्ट फाइल एक्सटेंशन क्या है? तो डॉक। मैंने शायद पिछली वीडियो में इसके बारे में डिस्कस भी किया था। और डॉक और डॉक्स दोनों भी होता है, एक्स भी यहाँ लग जाता है। जो दो हज़ार सात या उससे ऊपर है उसमें डॉक्स, और दो हज़ार तीन डॉक, सिर्फ डॉक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, किसी कॉलम में टेक्स्ट प्रायः कौन सा अलाइन होते हैं? तो लेफ्ट अलाइन होते हैं। इस सिंपल से क्वेश्चन है। आप कॉलम कहीं भी आप देखो कुछ भी लिखते हो तो लेफ्ट साइड से ही लिखा जाता है वो। चलिए नेक्स्ट, एंड्रॉयड क्या है? तो एंड्रॉयड मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक है, यही तो होता है, आपको पता ही है। एंड्रॉयड का निर्माण एंड्रॉयड नाम से एक कंपनी ने किया था, एंड्रॉयड इंक, और इस टाइम उसका जो ऑनर है वो गूगल है। दो हज़ार पाँच में एंड्रॉयड को गूगल ने खरीद लिया था, ये बात आपको पता होना चाहिए। इस टाइम गूगल के अंडर में है एंड्रॉयड, एक गूगल का प्रोडक्ट है, लेकिन इसको बनाया था एंड्रॉयड इंक ने, उसको खरीद लिया था गूगल ने। अब चलिए नेक्स्ट, आई बी एम क्या है? तो आई बी एम एक कंपनी है, international business machine. I B M का मतलब होता है एक कंपनी है। चलिए नेक्स्ट, बाइनरी कोड में संख्या सेवन लिखी जाती है, तो ये होता है वन वन वन। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ये कैसे निकालेंगे इसका भी मैंने आप किसी वीडियो में बता दूंगा। इसमें थोड़ा सा मैं बता देता हूँ आपको। सेवन को जैसे बेस होता है इसका टू बाइनरी का, मैं पिछली वीडियो में आपसे बताया भी था। तो ऐसे करते हैं, इसको टू से डिवाइड करेंगे तो टू थ्री ज़ा सिक्स होता है, तो वन बचा, इसका जो रिमाइंडर होता है तो वन इधर, फिर टू से डिवाइड करेंगे तो यहाँ टू वन जा आ जाएगा, फिर वन बचेगा इधर। तो देखो ये वाला वन, ये वाला वन और ये तीनों मिला के वन वन वन, इस तरह से होता है। मैं किसी वीडियो में आपको डिटेल से बता दूंगा, जैसे आप किसी का भी पूछ ले तो आप निकाल सको। ठीक है, आप कमेंट में बताना, अगर नहीं मालूम तो ज़रूर मैं बताऊंगा आपको। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। समग्र डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किसे प्रयुक्त किया जा सकता है? तो सिंपल सी बात है, कंट्रोल प्लस ए। ठीक है, ऑल सेलेक्ट के लिए होता है control plus A, A for all, तो सिंपल होता है ये। चलिए नेक्स्ट, ये आज का आखिरी क्वेश्चन है। एम एस एक्सेल में चार्ट बनाने के लिए कौन सा विकल्प सही है? तो देखो जब चार्ट बनाना है आपको तो इंसर्ट मेनू में पहले जाना पड़ता है, उसमें फिर मिलता है आपको चार्ट वाला ऑप्शन। ठीक है, इंसर्ट मेनू में आपको चार्ट वाला मिलता है। ठीक है, अब आते हैं आज के क्वेश्चन पे। उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो कर लेना। फिर आते हैं आज के क्वेश्चन पे।
अब आज का पहला क्वेश्चन है, एम एस वर्ड में हम अधिकतम कितने प्रतिशत तक जूम कर सकते हैं? ठीक है, तो आपको बताना है ten, five hundred, three hundred या फिर फोर हंड्रेड। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका आंसर सबको देना है। आते हैं आज के दूसरे क्वेश्चन पे। M S Excel two thousand three में अधिकतम कितने कॉलम होते हैं? ठीक है, कॉलम याद रखना। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा, two fifty five, fifty six या फिर ये वाला, फिर ये वाला। आपको ध्यान से देख के आंसर देना है दोनों क्वेश्चन का। फिर दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।